Our YouTube channel Let's Learn From Home. This is Dhiranjan Tiwari. So friends, हम डिस्कस कर रहे थे IGNOU के मास्टर्स के लिए जो कि हिस्ट्री सब्जेक्ट का था। तो हम उसमें MHI03 हमने डिस्कस कर लिया है, उसके कुछ चैप्टर्स, तो आप उसे देख सकते हैं। हम फिलहाल MHI01 discuss कर रहे हैं। तो उसमें हमने दो लेक्चर अभी पिछला डिस्कस कर लिया है कि वो मतलब आ, काल निर्धारण कैसे हुआ था उनका, और जो विकास है मानव का क्रमिक विकास कैसे हुआ है उसके बारे में हमने बात कर ली है। अब हम बात करते हैं औजारों का विकास। तो औजारों का विकास फ्रेंड, जो जिन्होंने नहीं देखा हो पिछला लेक्चर, प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं या हमारे प्लेलिस्ट पे जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए, औजारों के विकास की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि पूरा पाषाण, चूँकि ये पूरा का पूरा चैप्टर ही पूरा पाषाण युग पे है, तो हम सिर्फ पूरा पाषाण के बारे में बात करेंगे कि उस समय कौन कौन से औजार पाए जाते थे। तो उसको हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, निचला पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उत्तर पूरा पाषाण काल। तो निचला पूरा पाषाण काल में जो औजार पाए गए हैं उनको जनरली हम बोलते हैं ओल्डोवियन और एक्यूलियन औजार। इसका रीज़न ये है क्योंकि ये औजार सबसे पहले ऑल्डोवियाई जो जगह है उत्तर तंजानिया में और मेलका कुंडूर जो यूथोपिया में है वहाँ पाए गए थे लगभग 1.8 से 1.6 मिलियन वर्ष पूर्व, इसीलिए इनका नाम ओल्डोवियन औजार कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, ये समझ में आ गया। अब देखिए, इसका इस्तेमाल कंदमूल काटने, जड़ें खोदने और छोटे जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता था। इसका मतलब ये है कि उस समय जो औजार बनाए जाते थे वो मूल रूप से जो प्राकृतिक रूप से जो पत्थर पाए जाते थे उन्हीं को ही बना दिया जाता था, बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ उसमें नहीं की जाती थी। क्योंकि वो बहुत विकसित थे नहीं, इसलिए वो बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करते थे, बस किनारे को जो काटते थे फ्लैक्स को और उसी से बना लिया जाता था। अब देखिए, यहाँ कहा जा रहा है कि लोग मांस ज़्यादा नहीं खाते थे, कंदमूल ज़्यादा खाते थे, और वहाँ पर बताया जा रहा है कि बड़े जानवरों को मारने का कोई प्रमाण नहीं मिलता है। तो अगर आप वो बड़े जानवरों को नहीं मारते थे, इसका मतलब ये है कि उनके पास बड़े औजार नहीं थे। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद प्राप्त औजारों को गणासा या चौपर कहा जाता था, जो कि पत्थर के एक तरफ से धारदार बनाकर बनाया जाता था। देखिए, बनाते कैसे थे वो, एक कोई पत्थर होता था उसको तोड़ते थे, जब वो तोड़ते थे तो किनारे से उसको निकालते थे। मतलब अगर आप किसी पत्थर को तोड़ेंगे जब स्पेशली साइड से, तो वो एक पार्ट उसका टूट के अलग हो जाता है, उसको कहते हैं फ्लैग। फ्लैग तो फ्लैग अलग हो जाता था, तो उसी को थोड़ा सा और घिस के धार बना लिया जाता था, उसका इस्तेमाल उसी को धारदार बना के एक तरफ से किया जाता था। और वो जो फ्लैग, जो छोटा टुकड़ा अलग होता था, उसका इस्तेमाल चीड़ फाड़ के लिए किया जाता था, क्योंकि वो भी एक तरफ से नुकीला होता था। ओके फ्रेंड्स, अब यहाँ बात कर रहे हैं कि 1.4 से 2 लाख वर्ष वर्ष से लेकर अफ्रीका में 1 लाख वर्ष पूर्व तक औजारों को थोड़ा बदलाव देखने को मिला।
अब चूँकि हमने जब आप मानव के विकास की बात करेंगे तो आप देखेंगे कि होमो हेबिलियस के बाद होमो इरेक्टस आए थे। तो होमो इरेक्टस ने, चूँकि होमो इरेक्टस थोड़ी सी विकसित प्रजाति मानी जाती थी, इसलिए उन्होंने जो औजार थे वो भी थोड़े विकसित थे। इसीलिए यहाँ बात की जा रही है कि एक दशमलव चार से लगभग दो लाख वर्ष पूर्व, या एक दशमलव चार मिलियन यहाँ पे है फ्रेंड्स, इसको ध्यान रखना, वन पॉइंट फोर मिलियन से दो लाख वर्ष से लेके अफ्रीका में, मतलब अलग अलग जगह पे करीब एक लाख वर्ष पूर्व तक औजारों में थोड़ा बदलाव देखने को मिला, जिसका इस्तेमाल होमो इरेक्टस करते थे। अब चूंकि ये उत्तरी फ्रांस के सेंट एक्यूल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहीं पर वो हथियार सबसे पहले ये औजार प्राप्त हुए थे, इसीलिए इन्हें एक्यूलियन औजार भी कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब चूंकि हमने देखा था कि होमो हेबिलियस और होमो इरेक्टस ये दोनों लगभग लगभग सेम वो थे, इसीलिए इनके जो औजार पाए जाते हैं, चूँकि हमने देखा कि पूरा पाषाण मतलब प्राचीन पाषाण की बात, पूरा पाषाण की बात कर रहे हैं हम, आपने देखा ना निचला पूरा पाषाण की हम बात कर रहे हैं, इसलिए हम देखेंगे कि इनके जो औजार थे वो बहुत साधारण थे, जिनका उपयोग काटने, छीलने और तोड़ने के लिए किया जाता था। देखिए, हाथ की कुल्हाड़ी, क्लीवर और बोला प्रमुख औजार थे। देखिए, हाथ की कुल्हाड़ी बनाई जाती थी। क्लीवर, क्लीवर का मतलब होता है कि आप क्या वो कर सकते हो, एक प्रकार से कटाई छटाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और बोला, बोला एक ऐसा, आपने कभी जनरली साउथ की मूवी में देखिए या आप हिंदी कोई मूवी, हाँ हिंदी मूवी में अगर आपने बाहुबली देखी हो तो आपने देखा होगा कि एक ऐसा हथियार होता था कि एक रस्सी होती थी, दोनों तरफ उसमें पत्थर बंधे होते थे, मोटे मोटे गोले गोले गोल पत्थर बंधे होते थे, उनको फेंका जाता था ताकि जानवरों के पैरों में वो फंसते थे और गिर जाते थे, तो उसको हम बोला कहते हैं। तो वो प्रमुख औजार थे। और हाथ की कुल्हाड़ी के दोनों तरफ से धारदार होती थी। हाथ की कुल्हाड़ी मतलब एक पत्थर को लेके उसके फ्लैग को अलग कर दिया जाता था और घिस के दोनों तरफ से उसे धारदार बना दिया जाता था, और धारों को और धारदार बनाया जाता था और पकड़ के लिए घिसाई की जाती थी, और ऊपर उसको पकड़ने के लिए एक घिसाई की जाती थी ताकि पकड़ना आसान हो जाए। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि औज़ार वो किसी भी पत्थर से नहीं बनाए जा सकते थे। औज़ार बनाने के लिए एक ख़ास तरह के पत्थर की ज़रूरत होती है, तो उन पत्थरों को ये पहचानने लगे थे। और कभी-कभी ऐसा हुआ है कि जहाँ पर ये औज़ार पाए गए हैं वहाँ पर जिन पत्थरों से वो औज़ार बने हैं वो वहाँ पे नहीं पाए जाते थे पत्थर। इसका मतलब ये हुआ कि बाहर से भी पत्थर मंगाए जाते थे या लाए जाते थे जिससे कि औज़ार बनाया जा सके। उसमें पत्थर कौन-कौन से थे देख लीजिए। सिलिकामय पत्थर थे, चर्ट था, स्फटिक था। इनका प्रयोग छोटे-छोटे पत्थरों को बनाए जाने बनाने के लिए किया जाता था। सॉरी, और बड़े पत्थरों, बड़े औजारों को बनाने के लिए चूना पत्थर, क्वार्ट्जाइट, बलुआ पत्थर और बेसाल्ट का प्रयोग किया जाता था। ओके फ्रेंड्स, अब इस समय ऐसा भी किया जाने लगा कि हड्डी और हाथी के दांत का भी औजार किया जाता, औजार, हाथी दांत का भी प्रयोग औजार बनाने के लिए किया जाता था, लेकिन बड़े मात्रा में नहीं किया जाता था, बहुत थोड़े मात्रा में देखने को मिला है। ओके फ्रेंड्स, तो हम ये निचला पूरा पाषाण काल देख लिया। अब हम बात करेंगे मध्य पूरा पाषाण की। मध्य पूरा पाषाण के जो औजार थे उनको कहा जाता था मोस्टेरियन औजार। ओके फ्रेंड्स, और ये कहाँ कहाँ पे पाए जाते थे? देखिए स्थान है उनका एशिया और अफ्रीका में। अब कौन प्रयोग करता था इन औजारों को? होमोसेपियंस की विभिन्न प्रजातियाँ, स्पेशली निएंडरथल। निएंडरथल के बारे में अगर आपको जानना है तो हमने मानव के क्रमिक विकास में हमने ये पढ़ा है अपने पहले लेक्चर में एमएचआई के, प्लीज़ आप उसको देख सकते हैं, अच्छे से उसमें डिस्क्राइब किया गया है। तो ये इस तरह के पत्थर का प्रयोग करते थे। अब चूँकि पत्थरों के औजारों में खुरचनी, बेधक, छुरी, ब्लेड, छेनी इत्यादि का इस्तेमाल होने लगा था, मतलब कि अब ये थोड़े से और विकसित औजार बनाने लगे थे। बिनफोर्ड महोदय थे, उन्होंने सीरिया, इजराइल और फ्रांस के औजारों का अध्ययन करके उपयोग के आधार पे पांच ग्रुप बनाया कि पांच तरह के, पांच समूह के तरह के अधिक औजार पाए गए हैं, उनके बारे में इन्होंने बताया। देखिए, चूँकि ये स्क्रीनशॉट है इसलिए बहुत क्लियर होगा नहीं, पर फिर भी I hope कि समझ में आ जा रहा हो। तो जो पांच समूह उन्होंने बताए हैं उसमें पहला समूह है औजार समूह वन, इसमें बारह औजार शामिल हैं, जिसमें बेधक, खुरचनी, छुरी भी शामिल है। हड्डी तोड़ने और काटने, लकड़ी को टुकड़ों में करना, चमड़ा निकालना, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता था। ठीक है, उसके बाद औजार समूह जो दो था, इसमें बारह प्रकार के औजार पाए जाते थे। इसमें तीन प्रकार के नुकीले औजार, खुरचनी, बेधक शामिल थे। ऐसा प्रतीत होता है कि इसमें शिकार और मांस काटने का काम किया जाता था। ठीक है, यहाँ पे क्या होता था, चमड़ा निकालने, लकड़ी काटने, हड्डी तोड़ने के लिए किया जाता था पहले में, दूसरे में शिकार और मांस काटने के लिए किया जाता था। ओके, थर्ड जो है, थर्ड में क्या किया जाता था, इसमें सात प्रकार के औजार शामिल थे, जिसमें ज़्यादातर नुकीले और पत्थर के फ्लैग होते थे। मांस को छोटे छोटे टुकड़ों में काटने के लिए इनका उपयोग किया जाता था। ओके, उसके बाद फोर जो औजार समूह चार है, इसमें चार प्रकार के औजार शामिल थे। इसमें नुकीले पत्थर के प्लैक, खुरचनी शामिल थी। इसमें लकड़ी को आकार देने, खाना बनाने, कंद मूल निकालने और हड्डी से मांस को खुरचने का काम किया जाता था। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद जो लास्ट है औजार समूह पाँच, इसमें छः प्रकार के औजार शामिल हैं। आगे की ओर नुकीला औजार, गोल प्लेट के आकार का औजार, खुरचनी और ब्लेड। इस औजार समूह में शिकार करने, मांस काटने और दूसरे प्रकार के औजार शामिल प्रतीत होते हैं। तो आप इसको इस तरह से देख सकते हैं। मध्य पूरा पाषाण के औजार की विशेषता इन्हीं तरह की थी कि अब इसमें स्पेशल एक चीज़ जोड़ने में आई कि ये हड्डियों, सींग और लकड़ी का प्रयोग करने लगे थे। लकड़ी की नुकीली छड़ियाँ बनाई जाती थी जिन्हें आग में तपाया जाता था और इसे भाले की तरह प्रयोग किया जाता था।
इसका मतलब ये हुआ कि बड़े जानवरों का शिकार भी शुरू हो चुका था। तो आप ये समूह देखिए, समूह बहुत ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं मुझे रटना ही है। इसमें बारह तरह के औजार पाए जाते हैं, इसमें बारह, इसमें सात, उसके इस बाद उसके बाद इसमें चार और इसमें सॉरी इसमें छः तरह के। जनरली ऐसा देखा गया है कि खुरचनी और बेधक सब में शामिल हैं। तो इस तरह से आप क्लासीफाई कर सकते हैं। अब हम लास्ट आते हैं जो है उच्च पूरा पाषाण औजार। उच्च पूरा पाषाण औजार को कौन इस्तेमाल करता था? होमोसेपियन सेपियंस। देखिए स्थान यहाँ पे नहीं है, क्यों? क्योंकि उस समय तक होमोसेपियन सेपियंस विश्व में लगभग हर जगह पर पाए जाने लगे थे, मतलब रहने लगे थे, तो इसलिए यहाँ पे कोई स्पेशल कोट नहीं कर सकते आपकी इसी स्थान पे ये रहते थे। अब देखिए इसकी विशेषता ये थी उच्च पूरा पाषाण औजार की कि अब ये विकसित हो चुके थे। औजारों की तरह तरह की किस्में तैयार होने लगी थी, तरह तरह के आ, मतलब बहुत आप कह सकते हैं कि बहुत ही साइंटिफिक वे में ये अपने औजार बनाने लगे थे। कौन कौन से तरह तरह की किस्में थी, जैसे दूर से फेंक कर इस्तेमाल करने वाले औजार, औजार बनाने वाले औजार, मछली मारने वाले औजार, डिज़ाइनर और आकर्षक औजार बनाने लगे थे। ठीक है, अब इसमें और कहीं कहीं पे तो संयुक्त औजार भी देखने को मिला है कि अलग अलग रॉ मटेरियल्स को मिला के एक औजार बनाया गया हो। देखिए इनकी खासियत क्या थी, धार बिल्कुल समतल होती थी, जिसका उपयोग छुरी के रूप में होता था, छुरी के लिए इस्तेमाल करते थे वो। उसके बाद छेनी का उपयोग नक्काशी करने या छेद करने के लिए होने लगा। छेनी कैसे बनाते थे, ये पत्थर को दोनों तरफ से तोड़ते थे, उसका फ्लैग दोनों तरफ से निकालते थे और फिर उसकी जो बीच का पार्ट होता था उसको घिसाई करके बिल्कुल नुकीला कर देते थे, और उसका प्रयोग ये किस लिए करते थे, नक्काशी करने या छेद करने के लिए करते थे। उसके बाद हल्के बर्छे, भाला, तीर, धनुष बनाए जाने लगे थे। आप अगर बुक पढ़ेंगे, जो IGNOU की बुक है, उसमें ये बताया गया है कि इनके जो भाला और बर्छे होते थे वो इतने अच्छे होते थे कि वो करीब करीब डेढ़ सौ मीटर तक उनको फेंका जाता था, इस तरह से वो बनाए जाते थे। उसके बाद हंसिया के आकार का औजार भी पाया जाता था, जिसका उपयोग घास काटने के लिए होता था। ऐसा माना जाता है कि हंसिया के प्रकार का भी वो औजार देखने को मिला है, और ऐसा मान लिया गया है कि उस समय चूँकि धीरे धीरे उनको एक जगह पे वो रहने लगे थे, पशुपालन और कृषि खेती उनको आने लगी थी, तो इसलिए वो हंसिया के प्रकार का भी औजार वहाँ देखने को मिलता है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद अब औजार बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के कच्चे माल का उपयोग होता था। क्योंकि हमने बात की थी कि मध्य पुराना पाषाण, पूरा पाषाण में ही वो सेलेक्टिव जो स्टोन्स होते थे उनसे औजार बनाते थे। मध्य में आके वो और ज़्यादा सेलेक्टिव हो गए, लेकिन जब आप नौ पा, नौ पूरा पाषाण में देखेंगे या उच्च पुरा पाषाण में देखेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पे और ज़्यादा स्पेसिफिक हो गए थे कि किस पत्थर से ज़्यादा औजार, बढ़िया औजार बनता है, वो पत्थर वो मंगाने लगे थे। अगर वहाँ पे नहीं मिलता था तो वो बाहर से उस पत्थर को मंगाते थे। इसका मतलब ये है कि उस समय विनिमय और आदान प्रदान भी होने लगा था। देखिए, अगले हिस्से को टाइट या कड़ा बनाने के लिए फ्लिंट, जिसको साड़ास्म कहते हैं, हार्न स्टोन, स्फटिक, लाल पत्थर, रवेदार पत्थर का प्रयोग होने लगा था। उसके अलावा हड हड्डियों, सींगों, मृगसिंग दांत, हाथी के दांत, लकड़ी का भी प्रयोग किया जाता था। इट मीन्स कि अब हर चीज़ का औजार बनाया जाने लगा था। पत्थरों के सूक्ष्म औजार इस काल के प्रमुख विशेषता थी। अब यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया है, लेकिन इम्पॉर्टेंट तो वो नहीं था इसलिए मेंशन नहीं किया। आप ये भी कह सकते हैं कि उस समय जैसे कि चम्मच या छुरी या इस तरह की जो छोटे-छोटे उपयोग की जो चीज़ें थी उसके आकार की भी औजार बनाए जाने लगे थे या उस तरह की चीज़ें भी बनाई जाने लगी थी। उनको आकर्षक बनाने के लिए तरह-तरह की चीज़ें उन्हें उसमें लगाई जाती थी, बनाई जाती थी। तो आप कह सकते हैं कि औजार के मामले में ये जो नौपुरा पाषाण युग था ये बहुत ही एडवांस हो चुका था और बहुत तरक्की कर चुका था। तो फ्रेंड्स, इसमें बस इतना ही। उसके बाद अब आगे हम और देखेंगे कि इनका निवास स्थान क्या था या किस तरह के कार्य करते थे। और अभी ये, और प्लीज़ अगर आपको ये नोट्स समझ में आ रहे हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, बताइएगा, तो हमें भी अच्छा लगेगा कि हाँ हम कुछ अच्छा कर रहे हैं या कुछ इम्प्रूवमेंट है तो आप प्लीज़ उसको भी बताइए। सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए and thank you so much. Keep watching.